Students, let's start chapter 8. So chapter 8, VITAL VILLAGES THRIVING TOWNS. ठीक है, तो हम अब पिछले चैप्टर से रिलेट करेंगे थोड़ा और उसके बाद आगे बढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं हम अपना chapter 8, looking ahead. Okay, understand the significance of topic. तो मौर्य एम्पायर हमने पढ़ा था लास्ट चैप्टर में, तो ऐसे काफ़ी एम्पायर आए होंगे। गुप्ता एम्पायर आए क्योंकि जना जना आया, ठीक है, जना से जना पदाज आया, फिर महाजनपदाज आया और उसके बाद क्या आया, एम्पायर। ओके, तो देखो ये क्या है, ये लिखा हुआ है, ये आपको समझ में आना चाहिए। 185 BCE, इसका मतलब होता है 185 ईसा पूर्व, बिफोर क्राइस्ट ईस्ट। ठीक है, ये लिखा है 320 ईसा पूर्व, Gupta empire. Okay, in its place and elsewhere rose several new kingdoms. क्या हुआ कि ये किंगडम, जैसे मैंने बताया था कि मौर्य एम्पायर जो था चलता जा रहा था क्योंकि उनके वंश बढ़ते जा रहे थे। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, मौर्य एम्पायर ख़त्म हो गया, ठीक है, और फिर गुप्ता एम्पायर स्टार्ट हुआ। फिर गुप्ता एम्पायर मतलब मौर्य एम्पायर का थोड़ा सा कम वो हो गया, डिसइंटीग्रेट हो गया वो। तो फिर उसके बाद कौन सा एम्पायर आया, गुप्ता एम्पायर। ठीक है, in part of north west and in part of north India. ठीक है, तो नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ इंडिया के बारे में बता रहे हैं कि वहाँ पे किसका राज्य आया। इंडो ग्रीक्स, इंडो ग्रीक्स मैंने बताया था ये आपके हुए जो सेल्यूकस निकेटर आया था, तो फिर उसके आगे आने वाले जो लोग थे उन्होंने भी इंडो ग्रीक्स के रूल किया अबाउट हंड्रेड ईयर्स। ठीक है, अबाउट हंड्रेड मतलब सौ साल तक तो उन्होंने किया ही। ठीक है, followed by Central Asian people known as Sakas. ठीक है, सेंट्रल एशियन में जो पीपल थे उन्होंने राज्य किया, तो वो कौन से कहलाते थे, Shakas. Shakas ruled till they were defeated by Guptas. जब तक वो गुप्तास से हार नहीं गए, मतलब उनके बीच में वॉर हुई तो गुप्तास से जब वो हार गए तो फिर शाखास जो थे वो ख़त्म हो गए। ठीक है, उनका वंश ख़त्म हुआ, उनका रूल ख़त्म हुआ। फिर कौन से आए, Kushanas. The Shakas in turn were followed by the Kushanas. ठीक है, उसके बाद शाक्स के बाद आ गए कुशानास। फिर कौन आते हैं, in the north and in the part of central India. अब थोड़ी कहाँ की बात हो रही है, नॉर्थ और सेंट्रल इंडिया की। तो शुंग डायनेस्टी, शुंग साम्राज्य चालू हुआ। ठीक है, come into power, come into, मैंने बोला ना साम्राज्य चालू हुआ। Shungas were followed by Kanvas. ठीक है, शुंगास जब ख़त्म हुआ तो कौन से आ गए, कन्वास आ गए। फिर ruler of the other families till the Gupta take over before seventy hundred years ago. फिर क्या हुआ, गुप्ता फैमिली ने फिर से टेक ओवर कर लिया सत्रह सौ ईयर्स पहले।
शुंग आए तो फिर धीरे धीरे गुप्ता का फैमिली मैंने बताया गुप्ता साम्राज्य ख़त्म हो गया था, फिर फिर से स्टार्ट हो गया। Western and central part of central part of the country. Satavahanas, फिर आते हैं कौन? Satavahanas ruled about twenty one twenty one hundred years ago and lasted for about four hundred years. ठीक है, इक्कीस सौ साल पहले ये स्टार्ट हुए और फिर चार सौ साल तक इन्होंने राज्य किया। Around seventy seventeen hundred years ago a new ruling family known as the Vakatakas Vakatakas okay become powerful. ठीक है, अब जब इन्होंने किया राज्य फिर उसके बाद क्या हो गया, फिर से एक न्यू रूलिंग फैमिली आई। वो कौन सी फैमिली थी? Vakatakas become powerful in central and western India. ठीक है, ये सारे वेस्टर्न सेंट्रल की बात हो गई। अब साउथ पार्ट की बात करते हैं। साउथ पार्ट में कौन कौन था? द चोलार, ठीक है, चोलार वंश आया, चेर वंश आया एंड पांड्याज वंश आया, ruled between twenty two hundred and eighteen hundred years ago. ठीक है, तो इन्होंने कब किया? बाईस सौ अठारह सौ साल पहले उसके बीच में इनके राज्य चले। ठीक है, कौन कौन से? चोलार, चेराज एंड पांड्याज। ठीक है, स्टार्ट। अब part of medieval story history about fifteen hundred years ago, तो पंद्रह सौ साल पहले की बात हुई। There were two large kingdom, two large kingdom start हुए। ठीक है, ये सब तो थे जो पर्टिकुलरली कम समय के लिए चले, बट ये टू लार्ज किंगडम्स के बारे में बात करते हैं जो कौन कौन से थे? पल्लवन और चाणक चालुक्य। ठीक है, ये दो वंश थे। ठीक है, तो ये जो हमारी थी पुरानी बातें हो गई। अब हम स्टार्ट करते हैं पॉलिटिकल डेवलपमेंट, जो हमारा चैप्टर है। Okay, socio economic and culture changes. ठीक है, तो अब कुछ कल्चर और सोशियो इकोनॉमिक चेंजेस हुए हैं तो हम वो पढ़ते हैं। The spread of agriculture and the growth of new towns, craft production and trade. ठीक है, तो इसके नेक्स्ट चैप्टर में ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा जब बढ़ गई तो उसके बारे में बात हुई है। तो हम इसमें स्टार्टिंग में पढ़ लेते कि कैसे स्टार्ट हुआ, कैसे इसकी नींव और पक्की बनी। ठीक है, तो द स्प्रेड ऑफ एग्रीकल्चर, पहले तो एग्रीकल्चर की स्प्रेड ज़्यादा बढ़ गई। ठीक है, फार्मिंग की बात हो रही है ये। The growth of new towns, तो जब फार्मिंग बढ़ी तो टाउन्स भी बढ़ने लगे, क्योंकि एक ही जगह पे स्टे करना रहता था तो लोग काफ़ी जगहों में एक साथ रहने लगे और काफ़ी समय के लिए। क्राफ्ट प्रोडक्शन बढ़ गई। ठीक है, क्राफ्ट प्रोडक्शन मतलब यही ज्वेलरी बनाना, टॉयज़ बनाना, काफ़ी चीज़ें बनाना, एंड ट्रेडिंग। ठीक है, तो ये मार्केटिंग से रिलेटेड हो रिलेटेड हो गया, जब वो लेके जाते हैं, बेचते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, व्यापार करते हैं। ठीक है, trader explored land routes within the subcontinent and outside and sea routes to West Asia, East Africa and South East Asia were also opened up. ठीक है, तो जो ट्रेडर्स थे उन्होंने एक्सप्लोर कर ली थी सारी लैंड्स। ठीक है, और बाहरी लैंड भी उन्होंने कर ली। बाहरी लैंड से मतलब आप इस देश से बाहर। एंड सी रूट्स, उन्होंने सी रूट्स को भी अच्छे से फॉलो करना स्टार्ट कर दिया, मतलब समुद्री उससे भेजने लगे, आयात निर्यात शुरू हो गया वेस्ट एशिया तक। East Africa and South East Asia were also opened up. ठीक है, तो ये जो लाइनें थी वो खुल गई और एक स्थान से दूसरे स्थान तक तो पहले जाता ही था कि एक शहर से दूसरे शहर, लेकिन अब एक देश से दूसरे देश तक जाने लगा। क्या ट्रेडर्स जो व्यापार जो अपना माल था तो वो एक देश से दूसरे देश तक भेजने लगे। ठीक है, ये आपको क्लियर हो गया होगा। New buildings were new buildings were built. अब क्या हुआ, जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती गई तो बिल्डिंग्स भी बनने लगी, काफ़ी नई नई building, including the earliest temples and stupas. Books were written and scientific discoveries were made. ठीक है, लास्ट चैप्टर में आपने पढ़ा था कि मठ बनते थे किसके लिए, बौद्ध भिक्षुओं के लिए, लास्ट के लास्ट चैप्टर में, सॉरी। टेम्पल्स बनने लगे, आश्रम बने थे ना, तो अब धीरे धीरे क्या होता था कि भगवान के टेम्पल्स बनने लगे, गॉड का, गॉड गॉडेस के स्तूप बनने लगे। ठीक है, बुक्स वर रिटन, अच्छी अच्छी बुक्स लिखी जाने लगी and scientific discoveries were made. ठीक है, और साइंटिफिक डिस्कवरी जैसे आर्कियोलॉजिस्ट ने चीज़ें फाइंड की ना, तो वैसे ही साइंटिफिक डिस्कवरीज, काफ़ी चीज़ों के लिए लोग क्यूरियस होते थे, तो फिर काफ़ी डिस्कवरीज की। आयरन टूल्स एंड एग्रीकल्चर, अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, iron tools and agriculture. Iron and our life, things made of iron and steel are a part of our daily lives. ठीक है, तो जो आयरन की चीज़ें हैं और स्टील की चीज़ें हैं वो हमारी डेली लाइफ की काफ़ी पार्ट है। आपको भी पता है स्टील का कितना यूज़ करते हैं, स्टील की थाली है, ग्लास है, उसमें ही हम खाना खाते हैं ज़्यादातर। The use of iron began in the subcontinent around three thousand years ago. तो आयरन का जो स्टार्टिंग हुई, जो चीज़ें बनना स्टार्टिंग हुई, वो किससे हुई, तीन हज़ार साल पहले। ठीक है, कब से हुई हैं, तीन हज़ार साल के मतलब अराउंड हुई हैं। Some of the largest collection of iron took and weapons were found in the megalithic burials. ठीक है, तो जो मेगालिथिक मेगालिथिक बरियल्स मैंने बताया था ना, मेगा स्टोन से जो बनते थे, तो वो कुछ वेपन्स मिले और वो कैसे थे, आयरन के ही निकले। ठीक है, जब वो साइंटिफिक डिस्कवरीज हुई, जब उसमें जाना तो उस उससे, ठीक है, around twenty five thousand years ago there is evidence for the growing use of iron tools. ठीक है, तो पच्चीस सौ साल के अराउंड कुछ बातें पता चली, वो क्या थी कि एविडेंस मिले थे किसके, आयरन ग्रोइंग के, मतलब आयरन का जो यूज़ था वो स्टार्ट हो गया, तो किसके, आयरन टूल्स, आयरन टूल्स बनने लगे थे। दीज इंक्लूडेड, मतलब इसके लिए एग्जाम्पल तो चाहिए कि क्या बना था, एक्सेस फॉर क्लियरिंग फॉरेस्ट, ठीक है, एक्स हल, द आयरन प्लॉशेयर, वही हल बताया था जो मैंने आपको, और एक्स मतलब कुल्हाड़ी। ठीक है, तो कुल्हाड़ी किसके लिए, क्लियरिंग फॉरेस्ट, फॉरेस्ट काटने के लिए। इंक्रीजिंग एग्रीकल्चर प्रोडक्शन, ठीक है, अब एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ गया।
धीरे धीरे, है ना। तो इसमें यही सब बातें हैं। Other steps to increase production, production irrigation kingdom basis unit was flourishing village region, new tools, system और ट्रांसलेशन। क्या हुआ कि अब देखो कैसे बढ़ा, तो क्या हुआ कि, अ, न्यू टूल्स, अ, न्यू टूल्स का एक, अ, क्या था, आयरन प्लव शेयर और सिस्टम ऑफ ट्रांसप्लांटेशन। पहले मैंने बताया था कि लकड़ी के हल बनते थे, ठीक है, जिससे थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी, ओके। अ, फिर क्या हुआ, धीरे धीरे आयरन के प्लव शेयर्स आ गए, है ना, हल आ गए। तो क्या हुआ कि इरिगेशन मतलब सिंचाई के लिए काफ़ी चीज़ें अवेलेबल हो गई। जब आयरन से बनने लगे तो, अ, काफ़ी ज़्यादा आसानी होने लगी, ठीक है, किसके लिए, खेती करने के लिए। System of transplantation improved in irrigation. Irrigation works that were built during this time included canals, well tanks and artificial lakes. ठीक है, अब क्या होता था कि आर्टिफिशियल लेक्स भी बन जाते थे, क्यों, पानी को एक जगह इकट्ठा कर लिया जाता था, और कुएँ, टैंक्स, ठीक है, टैंक बना लिए जाते थे जहाँ पे पानी इकट्ठा करके रख लिया जाता था, क्योंकि काफ़ी टाइम ऐसा होता था कि बारिश नहीं होती थी तो पानी को स्टोर कर लिया जाता था, ठीक है। सिंचाई के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है जो कि if you look at the chart you will find that some of the stages in the construction of irrigation works are mentioned. ये आपकी बुक में होगा चार्ट, ठीक है। You will find the sum of the stages, सब आपको, आ, आपको सम ऑफ द स्टेजेस पता चलेंगे किसके, कंस्ट्रक्शन ऑफ इरिगेशन, सिंचाई के लिए जो कंस्ट्रक्शन वर्क होते थे वो उसमें मैंशनड है। Fill in the rest by using following phrases, ठीक है, तो कुछ फ्रेजेस यहाँ पे बता रहे हैं, रुक जाओ। Labour is provided by the people, ठीक है, तो फिर लोगों ने क्या किया, लेबर प्रोवाइड करने लगे, मतलब क्या नौकर रखने लगे, मजदूर रखने लगे कामों के लिए। Farmers also benefit because crops production in more certain, ठीक है, मोर सर्टन। फार्मर्स के लिए सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरत था, क्या ज़रूरत थी, क्रॉप्स की प्रोडक्शन, ठीक है, more certain. Farmer have to increase production to pay taxes, ठीक है, फार्मर को अपनी जो ग्रो करनी रहती थी, अनाज को ग्रो करना रहता था, उसको बढ़ाना रहता था, तो उसके लिए वो टैक्सेस भी पे करते थे। Kings provide money and plan irrigation works, ठीक है, क्या होता था, किंग्स जो राजा होते थे वो भी चाहते थे कि हमारे, अ, साम्राज्य में ज़्यादा से ज़्यादा खेती हो, ज़्यादा से ज़्यादा बड़े उनका राज्य, मतलब कोई भूखा ना मरे, इसलिए उन्होंने क्या किया, किंग्स प्रोवाइड मनी, और वो पैसे भी देते थे और क्या करते थे, प्लान इरिगेशन, सिंचाई के लिए काफ़ी वर्क, वर्क प्लान्स बताते थे। Who lived in the village, ठीक है, अब पूछ रहे हैं कि यहाँ पे कौन रहता था विलेज में। There were attend three different kinds of people, ठीक है, तीन डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल बताए गए हैं, living in the most village in the southern and northern parts of in the subcontinent. तो साउदर्न ये दक्षिण और उत्तरी साइड में, अ, रहते थे, ठीक है।
कितने प्रकार के यहाँ पे बताए गए हैं लोग? Three different kinds in the Tamil religion. अब तमिल रीजन ये तो आप सब जानते हैं किस पार्ट में आ सकता है, ये साउथ पार्ट में होंगे। Large land owners were known as Vela Vellalar, ठीक है। Ordinary ploughman were known as Uzhavar. Landless labourers labourers including slaves were known as Kadishiyar and Adimai, ठीक है। तो जो तमिल रीजन के लिए यहाँ पे थ्री पॉइंट्स दिए गए हैं, मैं बताती हूँ कौन कौन से। लार्ज लैंड ऑनर्स, जिनके पास काफ़ी बड़ी बड़ी ज़मीन होती थी, ठीक है, बहुत सारी ज़मीन होती थी, तो उन्हें क्या बोलते थे? वेला अलार, बेल अलार, ठीक है। ऑर्डिनरी प्लफमैन, जो नॉर्मल पीपल होते थे, जो अपने खेत मतलब फार्मिंग करते थे, उन्हें क्या कहते थे? उझावार। एंड लैंडलेस लेबरर्स और इंक्लूडिंग स्लेव्स, अब जो गरीब होते थे, ठीक है, जिनके पास लैंडलेस मतलब ज़मीन भी नहीं होती थी, इंक्लूडिंग स्लेव्स, वो कौन से नाम से जाने जाते थे? कदिशियार एंड आदि में, ठीक है। अब थोड़ा सा तमिल रीजन के बारे में यहाँ पे बताया है। The earliest Tamil composition, some of the earliest work in Tamil known as Sangam literature were composed around twenty three hundred years ago, ठीक है। तो ये तमिल के बारे में था कि Tamil composition, some of the earliest work in Tamil known as Sangam, ठीक है। तो ये वर्क जब बढ़ गए तो यहाँ पे एक संगम लिटरेचर लिखा गया है। वर्क कंपोस्ट कब हुआ? ये अराउंड तेईस सौ साल के अराउंड हुआ पहले। These text were called, जो टेक्स्ट लिखे गए वो Sangam because they were were supposed to have been composed and compiled in assemblies known as Sangam, ठीक है। तो assemblies known as Sangam of poets that were held in city of Madurai, ठीक है। ये कौन सी सिटी में लिखे गए? मदुरई में लिखे गए हैं और पोइट्स के द्वारा। The Tamil terms mentioned above are found in Sangam literature. तो तमिल के बारे में जो जानकारी दी गई है कि ये तमिल मतलब तमिल कैसे स्टार्ट हुए, तो वो संगम लिटरेचर में पाया गया है। क्योंकि अब ये ऐसी थोड़ी ना बता देंगे कि तमिल कहाँ से स्टार्ट हो गया। हर कुछ नाइन्टी नाइन परसेंट चीज़ें हमें बुक्स से मिली हैं कि उसमें ये डिटेलिंग दी गई थी कि कहाँ से क्या स्टार्ट हुआ, क्या क्या था। ओके, सो आपको क्लियर हो गया होगा Tamil. In the northern part of the country, ठीक है। The village headman was known as the grana Grama Bhojaka, ठीक है। तो विलेज के जो हेडमैन होते थे, जो ग्राम ग्राम भोजाका कहलाते थे, ठीक है। The post was hereditary, sorry क्या लिखा है, हैरी हेरिडिटरी।
The post was hereditary. ठीक है, हेरिडेटरी का मतलब होता है, क्या होता है कि जब जैसे कि मैंने बताया था कि एम्परर कैसे बनते थे, एक ही साम्राज्य के एक के बाद एक बनते जाते थे, कि उनके वंश आते थे फिर बन जाते थे। ऐसे ही ये ग्राम भोज का, the Grama Bhojaka was often the largest land owner. ठीक है, तो जो ग्राम भोजका होते थे वो लार्जेस्ट लैंड ऑनर, मतलब उनके पास बहुत सारी ज़मीन होती थी। ठीक है, he had slaves and hired workers to cultivate the land. ठीक है, वो क्या करते थे, खूब सारे लेबर्स को इकट्ठा कर लेते थे, वो हायर कर सकते थे वर्कर्स को। ठीक है, किसके लिए, कल्टीवेट द लैंड, उनकी अपनी लैंड में फार्मिंग करनी है, क्या करना है वो बताते थे। ठीक है, बिल्डिंग बनानी है। Okay, the king often used him to collect taxes from the village. और किंग उन्हें क्या कहते थे, उन्हें एक जिम्मेदारी देते थे, किस चीज़ की जिम्मेदारी, टैक्सेस को कलेक्ट करने की। ओके, सो ये हमारे कहाँ के हो गए, नॉर्थ पार्ट के लोग। ठीक है, अब और क्या है यहाँ इसमें, और भी हैं कुछ। He also functioned as a जज and sometimes as a policeman. He also functioned as a जज and sometime as a policeman. ठीक है, तो वो जज के जैसे भी काम करते थे और पुलिसमैन क्यों करते थे कि जैसे कब कभी कोई लड़ाई हो जाती थी तो उनका एक फ़ैसला करने के लिए एक जन, मतलब एक किसी को मेन बनना पड़ता था। तो कौन होते थे वो, ग्राम भोजका से ही होता था। ठीक है, there were other independent farmers known as Grihapatis. जो इंडिपेंडेंट फार्मर्स थे, जो मतलब काफ़ी अच्छी फार्मिंग उनकी लैंड थी और अच्छी फार्मिंग होती थी, वो कौन कहलाते थे, गृहपतिस। Okay, small and honour. There was man and woman such as the Dasha Karmakara. ठीक है, who did not own land and had to earn living working on the field. जिनके पास लैंड नहीं होती थी, ठीक है, and had to earn a living working on the field owned by others. ठीक है, क्या करते थे वो, जाते थे दूसरों के खेतों में, मतलब जो बड़े बड़े लैंडलॉर्ड रहते थे, जिन जो फार्मिंग करवाते थे, उनके खेत में जाते थे और क्या करते थे, लेबर, मतलब लेबर बन जाते थे, काम करते थे और उससे ही अपना जीवन यापन करते थे। In most village they there were also some crafts person such as the blacksmith, potter, carpenter and weaver. ठीक है, आपको काफ़ी विलेजेस में चीज़ें बढ़ने में फार्मिंग ही एक काम नहीं था, काफ़ी चीज़ें होने लगी। क्या, craft person such as the blacksmith, ठीक है, पॉटर, मिट्टी के बर्तन बनाना, कारपेंटर, ठीक है, लकड़ी के सामान बनाने वाले, ऐसे ऐसे करते बढ़ते गए, फिर व्यवसाय और ज़्यादा बढ़ते गए। ठीक है, कॉइन्स, अब कॉइन्स के बारे में पढ़ना है हमें। Coins, a medium to measure wealth, archaeologist have found several thousand of coins. ठीक है, सेवरल थाउजेंड ऑफ कॉइन्स मतलब हज़ारों coins belonging to this period. ठीक है, उन्होंने पहले कॉइन्स तो फाइंड किए, कॉइन्स फाइंड करने से क्या हुआ, पता चला कि ये किस पीरियड के हो सकते हैं।
The earliest coins which were in use for about 500 years were punch marked coins, ठीक है। 500 साल पुराने जो कॉइन्स थे, मैंने लास्ट चैप्टर्स में पढ़ाया आपको कि पंच मतलब कुछ नहीं होता था तो वो एक धातु लेते थे, उसमें पंच कर देते थे, पंच हो जाता था तो वो उनका कॉइन बन जाता था, ठीक है। पंच मार्क्ड कॉइन्स पढ़ेंगे, ठीक है। Punch marked coins were generally rectangular, ठीक है, रेक्टेंगुलर शेप के होते थे और समटाइम्स स्क्वायर, फिर कभी स्क्वायर भी थे और राउंड भी होने लगे, फिर राउंड होने लगे धीरे धीरे। Either cut out of metal sheets और made out of flattened metal globe globes a small spherical body, ठीक है। मेटल शीट होती थी, उनकी धातुएँ अलग अलग होती थी, कभी आ, सोने की धातु भी होती थी और उसके पहले थोड़ी सी चीप धातुएँ चल धातुएँ चलती थी, फिर उसके बाद सोने की होने लगी, चांदी की धातु होने लगी, ठीक है। The coins were not inscribed but were stamped with symbols using using dies और पंचेस, ठीक है। तो मैंने बताया ना कि आपको उसमें स्टैम्प्ड के, ठीक है, तो पंच मार्क्ड कॉइन्स के बारे में मैंने आपको पूरा पढ़ा दिया। अब एक बार इसका क्रक्स ले लेते हैं, ठीक है। What is the crux? Crux ये है कि पंच मार्क्ड कॉइन्स जो होते थे, ठीक है, वो रेक्टेंगुलर, स्क्वायर और सभी शेप के हो जाते थे। क्यों हो जाते थे? क्योंकि एक मेटल शीट ले जाती थी, मेटल शीट या फिर मेटल के छोटे छोटे बॉल्स होते थे, ठीक है। तो बॉल्स पे अगर पंच कर दिया जाता था तो पंच करते थे तो किसी भी शेप में आ जाते थे, ठीक है। तो hence they are called punch marked coins, ये लिखा हुआ है। These coins are found over most parts of subcontinent and remained in circulation till the early centuries, ठीक है। तो ये जो बी सी ई हम लोग पढ़ रहे थे उसके बाद ये सी ई के बाद ये कॉइन्स मिलने लगे और कॉइन्स क्यों, कॉइन्स की ज़रूरत पड़ने लगी। मैंने बताया था आपको कि कॉइन्स आने लगे थे किंग के टाइम पे, और उसके पहले क्या होता था कि ऐसा होता था कि अपनी कोई चीज़ आप किसी को दे दो और उससे ज़रूरत का सामान आप ले सकते हो, ठीक है। तो अब नेक्स्ट देखते हैं हम क्या है। Cities with many functions. Very often a single town was important for a variety of reasons. Mathur, ठीक है, ये माथुर नहीं है, मथुरा है, ठीक है, यहाँ पे ए भी ऐड कर लो, मथुरा। ये इम्पॉर्टेंट सिटी थी किसके लिए उस टाइम पे? ये इसलिए सिटी इम्पॉर्टेंट थी क्योंकि it was important because it was located at the cross roads of two major routes. Two major routes के क्रॉस रोड्स बनी हुई थी ये, ट्रैवल एंड ट्रेड। तो ये ट्रेड के लिए भी बहुत अच्छी थी, ट्रैवल के लिए भी बहुत अच्छी थी, from the north west to east and from north to south. क्या होता था कि उस टाइम पे शायद ये होता होगा कि ये जो जगह हैं ये इम्पोर्टेंट होती होंगी कि यहाँ से ट्रेडिंग कर ट्रेडिंग के लिए ज़्यादा सामान जाता होगा और यही रूट सबसे ईजी पड़ता होगा, ठीक है। Why Mathura was सिग्निफिकेंट तो क्यों? अब रीजंस भी बताना है क्योंकि ऐसी थोड़ी ना कोई चीज़ बता देनी है। Farmers and herders from adjoining areas provided food for people in the city. ठीक है, जो फार्मर्स होते थे, फार्मिंग वहाँ पे अच्छी होती थी, ठीक है, तो पीपल्स को वहाँ पे उस सिटी में क्या होता था कि फूड आराम से अवेलेबल रहता था। Mathura was also a centre where some extremely fine sculpture sculpt sorry sculpture was produced. One second. Mathura was also a centre where some extremely fine sculpture was produced. Okay, तो क्या था ये स्कल्पचर, ठीक है, तो क्या अ, मथुरा क्या बन गया, एक सेंटर बन गया। क्या सेंटर बन गया, अ, मूर्तियों को बनाने वाला एक्सट्रीम, मतलब बहुत अच्छा फाइन मूर्तियाँ बनाने लगा, अच्छे से प्रोड्यूस्ड करने लगा, ठीक है। Around two thousand years ago Mathura become the second capital, ठीक है, दो हज़ार साल के अराउंड क्या बन गया मथुरा, एक कुषाणास की कैपिटल बन गया, ठीक है, सेकंड कैपिटल बना। और Mathura was also a religious centre there where Buddhist monasteries, Jain shrines and it was a important centre for the worship of Krishna. ठीक है, मथुरा एक ऐसा रिलीजियस सेंटर बन गया कि वहाँ पे बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज पढ़ा है आपने, ठीक है, जैन श्रिन्स जैनों के लिए, बुद्धों के लिए, and it was a important centre for the worship of Krishna. ठीक है, कृष्णा की वर्शिप के लिए इम्पोर्टेंट सेंटर है क्योंकि कृष्णा जी का जन्म कहाँ हुआ था, मथुरा में। Okay, inscriptions the have been found in Mathura. These are short inscription recordings gift made by man and sometimes woman to monasteries and shrines. ठीक है, यहाँ पे एक शॉर्ट इंस्क्रिप्शन दिया है क्या कि रिकॉर्डिंग गिफ्ट्स। मैंने बताया था कि जब जैन और बुद्ध जाते थे, क्योंकि वो संत थे, कई शहरों में जाते थे, गाँवों में जाते थे, तो लोग अपनी इच्छा के अनुसार उन्हें क्या देते थे, गिफ्ट देते थे। ठीक है, for instance and inscription from Mathura mention goldsmith, blacksmith, weaver, basket makers, garland makers, perfumes. ठीक है, अब यहाँ पे काफ़ी ट्रेडिंग बढ़ गई, इसलिए मैंने बताया ना क्यों ट्रेडिंग यहाँ पे ज़्यादा चल रही थी, क्योंकि यहाँ पे व्यापार और व्यवसाय बहुत ज़्यादा आगे तक बढ़ा हुआ था। क्राफ्टिंग थी यहाँ पे, गोल्ड स्मिथ, सोने का काम भी बहुत होता था, black smith, weaver, basket makers, ठीक है, basket maker, go garland makers, perfumes बनने लगे, gave gifts to monasteries and shrines. और ये क्या थे, तो वो ज़्यादा से ज़्यादातर क्या वहाँ पे व्यवसाय होता था, तो वो चीज़ें जल्दी अवेलेबल हो पाती थी। तो गेव गिफ्ट्स किसको देते थे, मोनेस्ट्रीज़ में जाके, श्रिन्स में जाके, श्रिन्स फॉर जैन्स, ठीक है, पर्टिकुलरली, ठीक है, तो वो उन्हें जाके देने लगे। क्राफ्ट एंड क्राफ्ट पर्सनस, ठीक है, अब हम पढ़ेंगे क्या, craft and craft persons. Extremely Fine pottery, northern black polished ware NBPW. It is generally found in the northern part of the subcontinent. The archaeological evidence for many craft may not have survived. ठीक है, आर्कियोलॉजिस्ट आर्कियोलॉजिस्ट के द्वारा काफ़ी चीज़ें ऐसी थीं जिनके एविडेंस के द्वारा वो नहीं सर्वाइव कर पा रहे थे कि क्या क्राफ्ट है, क्या है, उन्हें नहीं आता समझ में, नहीं समझ पाते थे। Text tells us that manufacturing of clothes was important. ठीक है, टेक्स्ट बताता था हमें कि जो क्लोथ्स की मैन्युफैक्चरिंग होती थी वो बहुत इंपॉर्टेंट थी उस टाइम पे। There were famous centre such as Varanasi in the north and Madurai in the south. ठीक है, तो ये कपड़ों के लिए फेमस सेंटर्स बता रहे हैं, कौन से? वाराणसी इन द नॉर्थ, ठीक है, वाराणसी उत्तर में, और मदुरई कहाँ पे? साउथ में, दक्षिण में। Both man and woman worked in these centres. ठीक है, इसमें अब क्या होता था कि पहले तो पुरुष प्रधान समाज था, फिर धीरे धीरे महिला और पुरुष दोनों काम करने लगे थे। ठीक है, Shrines, association of craft person and merchants. These shrines of craft person provided training, procured raw material and distributed the finished products. तो श्रेणीज क्या होती थी? श्रेणीज ये होती थी कि एक एसोसिएशन होता था, किसका? क्राफ्ट पर्सन और मर्चेंट का। श्रेणीज एक एज लाइक बैंक के जैसा होता था, ठीक है, मतलब वो इनके पैसे लेते ले लेते थे और उस पर कुछ इंटरेस्ट दे प्लस करके फिर दे देते थे। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या है? The shrenis of merchant organize trades. Shrenis also serve as banks where rich man and woman deposit money. ठीक है, जो रिच वुमन एंड मैन होते थे वो भी इसमें डिपॉजिट करते थे अपनी मनी को। Shrenis as a bank, money was invested was part of the interest was return और use to support religious institution such as monasteries. ठीक है, मैंने बताया क्या होता था, मनी को इन्वेस्ट करो और उसमें इंटरेस्ट लगा के वो आपको रिटर्न करते थे। ठीक है, rules for spinning and weaving, these rules are form of Arthashastra. ठीक है, अर्थशास्त्र में ये बातें लिखी हुई हैं, मेंशन की गई हैं, चैप्टर सेवन में थी ना। They describe how spinning and weaving and could be done workshop under the supervision of a special official. ठीक है, तो इसमें बताया गया है कि कपड़े सिलती थी तो महिलाएँ कर महिलाएँ और पुरुष मिलकर कपड़ों का काम कैसे करते थे, स्पिनिंग एंड वीविंग। ठीक है, विंडो सो यंग मैन वो who are differently abled, nuns, mothers of courtesans, retired women, servants of the king or women who have retired from service in temples may be used for processing wool, bark, cotton, hemp and flax. ठीक है, तो ये जो वुमेन्स यहाँ पे मेंशन की गई हैं, ठीक है, ये तो बहुत सिंपल सी बात है, तो समझ में आई। रिटायर्ड वुमन जानते हो आप, मदर ऑफ, ठीक है, मदर ऑफ कॉटसन्स, ठीक है, और सर्वेंट्स ऑफ द किंग, ठीक है, किंग की सर्वेंट्स जो रहती थी और रिटायर हो जाती थी वहाँ से। Women who have retired from service in temples, temples की सर्विस से रिटायर होती थी, तो वो क्या करती थी, कपड़े बनाती थी। कैसे? ऊन से, बाग मतलब छाल से भी काफ़ी टाइम तक कपड़े बनते रहे। कॉटन, कॉटन आप जानती हो, और हैम्प एंड फ्लैक्स, ठीक है, जूट से, ठीक है, जूट से भी कपड़े बनाए जाते। They should be paid according to the quality and quantity of work, ठीक है, वो इसी, जैसे उनको पेड किया जाता था उसी अकॉर्डिंग वो काम करती थी, उसकी क्वालिटी और क्वांटिटी के अनुसार। Women who are not permitted to leave their homes can send maid servants to bring the raw material, ठीक है, जो नहीं भेज पाते थे तो वो क्या करते, raw materials from the superintendent and take the finished work back to him, ठीक है, जो नहीं आ पाती थी वो अपने घर से काम करती थी, ठीक है। Women who can visit the workshop, और जो विजिट करती थी workshop should go at down to give their work and receive their wages, ठीक है, तो वो क्या करती थी, कपड़े बेचती थी और वेजेस मतलब मजदूरी जो उन्हें मिलती। There should be enough fight to examine the work in case the superintendent looks at the women और talks about anything other than the work he should be punished, ठीक है, अगर कोई परेशान करता था या कुछ भी उसमें परेशान करता तो जो भी मैंने या कुछ भी कोई भी परेशान तो उसे पनिश किया जाता था। If a woman does not complete her work she will have to pay a fine, ठीक है, जब कोई वुमन पूरा वर्क नहीं कर पाई, मतलब पूरा अपना काम समय पे पूरा नहीं कर पाती थी, तो क्या होता था, उसको फ़ाइन भरना पड़ता था। And her thumb can be cut off, और उसका क्या किया, किया जाता था, अंगूठा काट दिया, दिया जाता था, ठीक है। अ क्लोजर लुक आर्की अरिकामेडु, ठीक है, ये अरिकामेडु के बारे में दिया गया है, एक जगह है उसके बारे में उसकी कुछ स्पेसिफिक चीज़ें बताई गई हैं, ठीक है। What is Arikamedu? Between two hundred, two thousand two hundred years and nineteen hundred, sorry, nineteen hundred year ago Arikamedu was a coastal settlement where ship unloaded goods from distant lands, ठीक है, तो शिप से जो भी आयात निर्यात होता था वो कहाँ पे एक, एक जगह बनाई गई थी अरिकामेडु, ठीक है, वहाँ पे किया जाता था, मतलब वहाँ पे अनलोड किया जाता था, ठीक है। What was significant in it, क्या स्पेसिफिक चीज़ें थी। Warehouse was found of the site, ठीक है, यहाँ पे वेयर हाउस था, वेयर हाउस आप सब जानते होंगे। Other finds include pottery from the Mediterra Mediterranean region such as amphorae and stamped red glazed pottery known as Arretine ware which was named after a city in Italy, ठीक है, तो क्या बता रहे हैं इसमें कि पॉटरी का काम जो था वो काफ़ी आगे तक बढ़ चुका था, ठीक है, और यहाँ पे स्टैम्प्ड रेड ग्लेस्ड पॉटरी, ठीक है, अब स्टैम्पिंग होने लगी थी कि जैसे ब्रांड आ गए थे, ठीक है, known as Arretine ware which was named after city. Arretine ware का नाम, अ, किस सिटी के उसमें रखा गया, इटली, ठीक है। There was yet another kind of pottery which was made locally through Roman designs were used.
Roman lamps, Roman glassware and gems. ठीक है, अब धीरे धीरे पॉटरी जो थी बढ़ने लगी, तो अब उसमें क्या था, काफ़ी चीज़ें बनने लगी, जैसे रोमन की डिज़ाइंस आने लगी, उसमें लैम्प्स बनने लगे रोमन के, glasswares and gems have also been found at the site. Small tanks have been found. ठीक है, वहाँ पे स्मॉल टैंक्स मिले जो काफ़ी मदद करते हैं। Found that were probably dyeing vats use to dye cloth. ठीक है, क्लोथ को डाई करने के लिए। There is plenty of evidence for the making of beads from semi precious stones and glasses. ठीक है, क्या होने लगा, स्टोन्स, जैसे कि आजकल साड़ी में स्टोन लगे होते हैं, कोट वगैरह में भी स्टोन्स लगे होते हैं, तो उस टाइम पे ये कुछ प्रीसियस स्टोन्स थे जो लगने लगे और कपड़ों का काम बहुत ही अच्छे से चालू हो गया। ठीक है, तो यही था हमारा chapter relation with foreign countries trade, इसके बारे में बताया गया था। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको अच्छा लगा होगा। Okay, thank you class.